Hello students, BA part second के स्टूडेंट्स को आज मैं मनोविज्ञान विषय में doctor Manorama Tyagi paper second का चैप्टर पढ़ाऊँगी, आयत चित्र। इससे पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के द्वारा किस तरह से हम आंकड़ों को प्रदर्शित कर सकते हैं। ग्राफ के द्वारा आंकड़ों को प्रदर्शित करना बहुत ही आसान है और ग्राफ द्वारा जब हम आंकड़ों को प्रदर्शित करते हैं तो एक ही दृष्टि में हमें आंकड़ों का स्वरूप पता चल जाता है। इसलिए ग्राफ का बहुत अधिक महत्व है और आंकड़ों को ग्राफ के रूप में प्रदर्शित करने के कई तरीके हैं। इससे पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था पॉलीगॉन कैसे बनाते हैं, आवृत्ति बहुभुज किस तरह से बनाते हैं, उसके कौन-कौन से नियम हैं। आज मैं आपको बताऊंगी histogram या आयत चित्र किस तरह से बनाया जाता है। आयत चित्र बनाने के कुछ सामान्य नियम वही हैं जो पॉलीगॉन बनाने के थे। जो सामान्य ग्राफ हम बनाते हैं उन नियमों का इसमें भी पालन करेंगे। ओ एक्स और ओ आई ओ वाई जो अक्ष भुजा है उसको अनुपात के रूप में सही तरीके से बनाएंगे। ओ वाई जो है ओ एक्स से थोड़ी सी छोटी होती है। तो इस तरह से सामान्य नियमों का पालन करते हुए हम आयत चित्र बनाएंगे। आयत चित्र द्वारा आंकड़ों का स्पष्टीकरण और भी अधिक सुविधाजनक, सुंदर और स्पष्ट हो जाता है, क्योंकि आवृत्ति बहुभुज की टेढ़ी मेढ़ी रेखाएं होती हैं और टेढ़ी मेढ़ी भुजाएं होती हैं, जिसकी वजह से वो देखने में उतना आकर्षक नहीं लगता जितना कि आयत चित्र लगता है। पॉलीगॉन जब हम बनाते हैं तो वर्गांतरों में ऊपर और नीचे एक एक वर्गांतर बढ़ा लेते हैं और उसकी जो आवृत्ति है वो ज़ीरो लिख देते हैं। उसका कारण ये है कि जिससे कि जो हमारा आवृत्ति बहुभुज बने वो हवा में लटका हुआ सा ना लगे, वो नीचे अक्ष भुजा पर उसका बिंदु मिल जाए। परंतु आयत चित्र में ऐसा नहीं है। आयत चित्र बनाने के जो चरण हैं उनको हम इस तरह से देख सकते हैं। जैसे सबसे पहले अक्ष भुजा पर हम वर्गांतर लिखेंगे, दूसरा, एक्स अक्ष भुजा पर वर्गांतर लिखने के बाद वाई अक्ष भुजा जो है उस पर हम आवृत्तियाँ लिखेंगे। अब आवृत्तियाँ जितनी हैं, अधिक हैं तो उनको एक चौकोर खाने में ज़्यादा आवृत्तियाँ ले लेंगे और उस तरह से मतलब बैलेंस लगना चाहिए बनाते समय ग्राफ में। ओ एक्स अक्ष भुजा पर हम वर्गांतर लिखेंगे, जितने भी हमारे पास वर्गांतर हैं, आठ, दस, नौ जितने भी हैं उतने ही हम उसमें चाकोर बड़ा खाना जो ग्राफ का होता है वो ले लेंगे। तीसरा जो चरण है वो है प्रत्येक वर्गांतर के मध्य बिंदु के ऊपर आवृत्तियों के अनुसार एक लाइन खींचेंगे प्रत्येक वर्गांतर के ऊपर, और उसके बाद दो लाइन नीचे एक्स अक्ष भुजा तक खींचेंगे। इस तरह से एक वो आयत का चित्र बन जाएगा। और इसमें जैसे मैंने आपको बताया, आयत चित्र बनाते समय हम वर्गांतर नहीं बढ़ाते हैं और केवल इसमें नियम यही है कि हर वर्गांतर के ऊपर मध्य बिंदु लेते हुए पूरे वर्गांतर के ऊपर एक लाइन खींच लेते हैं और दोनों तरफ से उस लाइन को हम नीचे मिला देते हैं। जैसे इसका एक उदाहरण इस वर्गांतर में आपको देखने को मिलेगा। ये चालीस से पचास, पचास से साठ वर्गांतर हैं जो चालीस से लेकर एक सौ दस तक हैं और फ्रीक्वेंसी इसकी है सौ से एक सौ दस की दो फ्रीक्वेंसी, नब्बे से सौ पाँच फ्रीक्वेंसी, अस्सी से नब्बे सात आवृत्तियाँ हैं, सत्तर से अस्सी सात आवृत्तियाँ हैं, साठ से लेकर सत्तर तक ग्यारह आवृत्तियाँ हैं, पचास से लेकर साठ तक की जो वर्गांतर है उसमें चार आवृत्तियाँ हैं, चालीस से लेकर पचास तक की जो वर्गांतर है उसमें तीन आवृत्तियाँ हैं। तो इस तरह से हमारे पास ये एक वर्गांतर है और जिनकी आवृत्तियाँ दी हुई हैं। अब इसके आधार पर हमें एक आयत चित्र बनाएंगे। तो ये आयत चित्र बनाने के लिए हम ये देखेंगे कि ओ एक्स अक्षभुजा पर अगर हम देखें तो 40 से 50 के बीच जो आवृत्तियां हैं वो तीन हैं।
तीन आवृत्तियाँ हैं, तो यहाँ पर एक लाइन हम एस इस तरह से खींच देंगे। लाइन खींचने के बाद नीचे जो ओ एक्स अक्षभुजा है, एक लाइन दोनों तरफ इस तरह से भी खींच देंगे। ये एक प्रकार से एक आयत बन गई, इसीलिए इसका नाम आयत चित्र रखा गया है। इसी तरह से जो हमारी 50 से 60 का जो वर्गांतर है उसमें जो आवृत्ति है वो चार है, तो चार के सामने फिर से एक लाइन खींचेंगे। 50 से 60 जो वर्गांतर है और दोनों तरफ से इसको इस तरह से मिला देंगे। इसी तरह से आगे भी हम आवृत्तियों के अनुसार, जैसे 60 से 70 में 11 है तो 11 आवृत्तियाँ यहाँ आती हैं, तो यहाँ पे हम एक लाइन खींच देंगे और नीचे से इसको मिला देंगे इस तरह से। इसी तरह से 70 से 80 के बीच जो हैं वो सात हैं, फिर 80 से 90 के बीच भी सात आवृत्तियाँ हैं। इस तरह से सभी वर्गांतर के ऊपर हम ये देखेंगे कि कितनी जो है वो आवृत्तियाँ हैं और उसके हिसाब से हम वर्गांतर के ऊपर लाइन खींचते जाएँगे और उनको नीचे मिलाते जाएँगे। कई बार क्या होता है कि दो आवृत्ति बहुभुज एक ही अक्षभुजा पर हम बना सकते हैं, उसमें केवल हम लाइंस का फ़र्क कर सकते हैं कि एक लाइन हम इस तरह से सीधी ले लें और दूसरी लाइन हम डॉट डॉट करके इस तरह से ले सकते हैं। तो कई बार एक ही आवृत्ति आयत चित्र में हम दो आवृत्ति वितरणों को लेकर हम आयत चित्र भी बना सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से आयत चित्र बनाते हैं, आयत चित्र histogram जिसको कहते हैं इंग्लिश में। और जो सबसे इम्पोर्टेंट पक्ष है किसी भी ग्राफ को बनाने के लिए वो उसका पैमाना होता है। पैमाना कैसे लिखते हैं ये मैं आपको बता दूं। ओ एक्स अक्षभुजा पर, जैसे हमने यहाँ पे ओ एक्स अक्षभुजा जो है इस पर एक बड़ा चाकोर खाना, जो हमारे पास ग्राफ होता है उसमें छोटे-छोटे चाकोर खाने बने हुए होते हैं, तो एक तो बड़ा होता है जिसके अंदर दस छोटे-छोटे चाकोर खाने होते हैं, तो एक बड़ा चाकोर खाना बराबर एक वर्गांतर, ये पूरा एक वर्गांतर। इसी तरह से ओ वाई पर हमने ली है आवृत्तियाँ, आवृत्तियाँ और आवृत्तियाँ लेते समय हमने ये ध्यान रखा है कि जैसे हमारे पास बारह तक की आवृत्तियाँ हैं, अधिकतम बारह हैं तो उस हिसाब से ही हम उसको डिवाइड कर लेंगे ग्राफ में जो खाने हैं। तो हमें यहाँ पर देखने में लग रहा है कि एक चाकोर खाने में दो आवृत्तियाँ अगर हम रखें तो हमारे पास जो बारह आवृत्तियाँ जो हैं वो छः सात खाने में पूरी हो जाएँगी। तो इस तरह से पैमाना लिखना बहुत ज़रूरी है। पैमाने के बिना कोई भी ग्राफ जो है वो अधूरा माना जाता है। तो मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से आयत चित्र बनाते हैं। आपके कोर्स में केवल ये ही दो ग्राफ हैं, पॉलीगॉन और histogram. वैसे तो और भी ग्राफ हैं जिसके द्वारा हम आंकड़ों को प्रदर्शित कर सकते हैं, जैसे बार डायग्राम है, दंड आलेख, लेकिन वो आपके कोर्स में नहीं है। आपके कोर्स में केवल ये दो ही ग्राफ हैं। उम्मीद है आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा कि आयत चित्र कैसे बनाते हैं। Thank you so much students.